हेलो स्टूडेंट, मैं पवन ममोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम चैप्टर नौ किरण प्रकाशिकी और प्रकाशिकी यंत्र के ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर से भी चार नंबर के ऑब्जेक्टिव आएँगे, तो काफ़ी वेटेज है इसका भी। अच्छा और आसान चैप्टर है, तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, चूज अ करेक्ट ऑप्शन। पहला क्वेश्चन लेते हैं, छोटा और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। Small and virtual image can be obtained from which mirror. तो हम छोटा और आभासी प्रतिबिंब कौन से मिरर से प्राप्त कर सकते हैं? तो आपने पढ़ा होगा कि छोटा और आभासी प्रतिबिंब जो है वो उत्तल दर्पण convex lens sorry convex mirror जो है उससे प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर दो। एक प्रकाश किरण किसी दर्पण पर अभिलंबवत आपतित होती है, परावर्तन कोण का मान क्या होगा? A light ray is incident on a mirror at normal. आपने पढ़ा है इस टाइप का ये मिरर है, इस पर ये नॉर्मल है, 90 का एंगल जनरेट करता है। अगर रे इसी पाथ पर आती है तो वापस रिफ्लेक्ट होकर इसी पाथ से चली जाएगी। ये परपेंडिकुलर है, नॉर्मल है और इसी से रिफ्लेक्टेड रे भी जा रही है, तो दोनों के बीच जो एंगल होगा वो जीरो डिग्री होगा। तो यही पूछा है कि यहाँ एंगल कितना जनरेट होगा, तो incident angle and reflected angle both are zero. Next question, question third लेते हैं। गोली दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या आर में क्या रिलेशन है? तो आर रेडाई जो है, रेडियस जो ऑफ कर्वेचर जो है वो फोकल लेंथ से किस टाइप से डिपेंड करती है, तो R by two is equal to होता है एफ। फोकल लेंथ वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, रेडियस ऑफ कर्वेचर की हाफ होती है। तो यहाँ से R by two is equal to F या R is equal to twice F होगा। तो R is equal to twice F C, option C इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। तो बड़ा और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है, तो छोटा और आभासी उत्तल दर्पण से प्राप्त किया जा सकता है, वहीं बड़ा और आभासी प्रतिबिंब जो मैग्नीफाइड और वर्चुअल इमेज जो है वो कॉन्केव मिरर से प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ अवतल दर्पण कॉन्केव मिरर आंसर है। क्वेश्चन फिफ्थ है, अवतल दर्पण में बने प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते जबकि वस्तु। तो जब भी हम पर्दे पर प्राप्त, मतलब हम किसी भी इमेज को पर्दे पर तब प्राप्त कर सकते, स्क्रीन पर तब हम देख सकते हैं जब वो कैसी हो, रियल इमेज हो। अगर वो वर्चुअल होगी तो इमेज हम जो है उसको स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं कर सकते। तो ध्रुव और फोकस के बीच जब हमारा ऑब्जेक्ट होता है तो जो हमारा इमेज होता है, जो प्रतिबिंब होता है, वो कैसा होता है? आभासी। और आभासी होगा जिसको हम स्क्रीन पर ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो ध्रुव और फोकस के बीच अगर ऑब्जेक्ट है तो हम उसको पर्दे पर, स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जब प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन में प्रवेश करती है तो किसका मान अपरिवर्तित रहता है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये। जब भी रिफ्रैक्शन होता है तो रिफ्रैक्शन में जो वेव है वो one media to another media में ट्रेवल करती है और उस टाइम पर ये जो फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, बाकी वेलोसिटी, डायमेंशन, वेवलेंथ सब कुछ चेंज हो जाती है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेवन। अगर हमारे पास two length, two F one और एफ टू फोकल लेंथ के दो लेंस है और वो कांटेक्ट में प्लेस्ड है तो उनकी जो फोकल लेंथ है वो क्या होगी? तो कंबाइंड लेंस की फोकल लेंथ आपने पढ़ा होगा, one by F is equal to one by F one plus one by F two होती है और इसको अगर सॉल्व करते हैं तो हमको एफ की वैल्यू मिलेगी F one F two by F one plus F two. तो संयुक्त में रखे दो लेंसों की फोकस दूरी एफ वन एफ टू बटे F one plus F two होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट, एक लेंस की फोकस दूरी किस रंग के लिए न्यूनतम होती है? तो फोकस दूरी जो है, फोकल लेंथ जो है वो किस लेंथ के लिए मिनिमम होगी? विच कलर, कलर कौन से कलर के लिए मिनिमम होगी? तो अब जानते हैं कि जिसका म्यू ज़्यादा होता है उसकी फोकल लेंथ कम होती है और म्यू किसका ज़्यादा होता है? वायलेट का। तो बैंगनी रंग की फोकस दूरी सबसे कम होती है जबकि लाल रंग की सबसे अधिक होती है। रेड कलर की हाईएस्ट फोकल लेंथ होती है और वायलेट की मिनिमम होती है। नेक्स्ट है, प्रकाश का रंग किससे ज्ञात होता है? तो ये भी वही है क्वेश्चन कि प्रकाश का जो कलर है वो डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पर, वेवलेंथ पर डिपेंड नहीं करता, याद रखेंगे। Only it is depend on frequency, आवृत्ति पर निर्भर करता है प्रकाश का रंग। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्यक की फोकस दूरी से क्या होती है? तो संयुक्त कॉन्टेक्ट हमारा जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है उसकी बात कर रहे हैं, तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप में वो जो हमारा आईपी होता है उसकी जो फोकल लेंथ होती है वो जो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव लेंस जो होता है उससे हाई होती है इस, तो यहीं पर हमारा आंसर होगा से अधिक होती है। अभिदृश्यक की फोकस दूरी से क्या होती है? अधिक होती है। The focal length of objective जो है उससे मोर देन होती है हमारी फोकल लेंथ ऑफ आईपीस। तो यहाँ पर आंसर ए होगा, से अधिक होती है।
नेक्स्ट, खगोलीय दूरदर्शी में अभिदृश्यक की फोकस दूरी एफ ई, नेत्र लेंस की फोकस दूरी एफ ओ, सॉरी यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, अभिदृश्यक की फोकस दूरी एफ ओ, नेत्र लेंस की फोकस दूरी एफ ई। ठीक है, the focal length of the objective lens are astronomical telescope is F O and the focal length of I P is F E. Then magnifying power M is equal to होगा minus F O by F E. तो राइट आंसर ए होगा, अ होगा। थोड़ी सी मिस्टेक हो गई इसमें, मिसप्रिंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। और अब हम पहला क्वेश्चन लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश किरण के एक समागी माध्यम से दूसरे समागी माध्यम में प्रवेश करने पर उसके मार्ग बदलने की क्रिया को हम क्या बोलते हैं? The process of changing the path of a light on entering from one homogeneous medium to another homogeneous medium is called refraction of light. अपवर्तन। क्या कहा जाता है? अपवर्तन। तो जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है और अपने मार्ग से भटक जाती है तो उसको हम बोलते हैं अपवर्तन, रेफ्रैक्शन। तो ये रेफ्रैक्शन फिनोमिना होता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या के अनुपात को क्या कहते हैं? The ratio of sine of the angle of the incident and the sine of the angle of refraction for two medium. तो sine I by sine R is equal to mu, refractive index. तो यहां पर आ जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसको हम हिंदी में बोलते हैं अपवर्तनांक। तो अपवर्तनांक होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। क्वेश्चन थर्ड है, यदि कोई प्रकाश किरण विभिन्न माध्यमों में अपवर्तित होती है, उसके मार्ग को अगर हम पलट दें तो जिस मार्ग में प्रवेश करती है उसी मार्ग से वापस लौट जाती है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसे प्रकाश का, इसे प्रकाश का क्या कहा जाता है? उत्क्रमणीयता का सिद्धांत कहा जाता है। उत्क्रमणीयता का सिद्धांत।
उत्क्रमणीयता का सिद्धांत कहा जाता है प्रकाश की। तो इरिवर्सिबिलिटी ऑफ लाइट कहा जाता है, इरिवर्सिबिलिटी ऑफ लाइट। अगर जिस पाथ पर रे आ रही है उस पाथ को हम क्या कर दे, रिवर्स कर दे, तो वो उसी पाथ से वापस अपोजिट डायरेक्शन में रे चली जाएगी। तो इरिवर्सिबिलिटी का प्रिंसिपल कहा जाता है। नेक्स्ट है, खालिस्तान आपतन कोण का वह विशेष मान है जिसके लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है। Dash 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 is the particular value of the angle of incident, the value of which of the angle of refraction will be 90। तो रिफ्रैक्शन एंगल 90 होगा तो जो हमारा आई होता है आपतन कोण वो कहलाता है क्रांतिक कोण, क्रिटिकल एंगल। क्रांतिक कोण आपतन कोण का वह मान है क्रिटिकल एंगल। तो क्रांतिक कोण आपतन कोण का वह मान है जिसके लिए रिफ्रैक्टिव एंगल जो है वो 90 डिग्री हो जाता है। तो ये जलाशय होने का भ्रम जो है उसको मरीचिका कहा जाता है, मेराइन कहा जाता है, मरीचिका कहा जाता है। इल्यूजन होता है, इल्यूजन मतलब हमको कुछ दिखाई देता है, ऐसा लगता है कि वहाँ पर पानी है, वहाँ जाके देखते हैं तो डिजर्ट में कोई पानी नहीं होता है, तो मरीचिका कहा जाता है इसको। नेक्स्ट है ठंडे देशों में, ये भी उसी का है, ये जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है उसका क्वेश्चन है। लेकिन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण जो जहाँ बर्फ जमी रहती है वहाँ पर ऊपर जहाँ लटका हुआ दिखाई देता है, तो ये भी एक मरीचिका का ही क्वेश्चन है, ये कोल्ड एरिया की बात है। ठीक है, ये क्वेश्चन कोई काम का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, ध्रुव पृष्ठ से ध्रुव से प्रथम फोकस तक की दूरी को क्या कहा जाता है? The distance from the pole of the pole to the first principal focus. तो पोल से, ये पोल है मान लीजिए, यहाँ से फोकस तक की डिस्टेंस, उसको हम बोलेंगे फोकस दूरी, प्रथम focal length, first focal distance, first focal distance, प्रथम फोकस दूरी। तो प्रथम फोकस दूरी कहा जाता है ध्रुव से फोकस तक की दूरी को, प्रथम फोकस दूरी। थोड़ा सा क्वेश्चन को राइट करने में मिस्टेक हो गया, तो आपको पोल से फोकल तक की, फोकस पॉइंट तक की डिस्टेंस को कहा जाता, क्या कहते हैं, तो फोकल लेंथ कहा जाता है। The resolution limit of a healthy eye is, most IMP question है, इस बार आने वाला है ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। वन बाय सिक्सटी डिग्री।
या फिर वन मिनट होता है। याद रखेंगे रिजोल्यूशन लिमिट जो है वन मिनट और वन बाय सिक्सटी डिग्री होता है नॉर्मल हेल्दी पर्सन के लिए। जिन यंत्रों की सहायता से निकटवर्ती या दूरदर्शी वस्तुओं को देखा जाता है उन्हें क्या कहते हैं? तो near or distance object are seen with the help of genetic instrument, they are called optical instrument, they are called optical instrument. तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनकी हेल्प से हम पास या दूर की वस्तु को देख सकते हैं। हिंदी में हम इनको कहेंगे प्रकाशिक यंत्र। तो प्रकाशिक यंत्र की सहायता से हम दूर या पास स्थित वस्तुओं को आसानी से देख सकते हैं। किसी वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाए गए एंगल को विजिबल एंगल कहा जाता है। The angle formed by an object at the eye is called visible angle. Visible angle Hindi में दर्शन कोण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दर्शन कोण। किसी वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाया गया कोण क्या कहलाता है? दर्शन कोण। और जितना बड़ा दर्शन कोण होता है उतनी बड़ी इमेज फॉर्म होती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर रखी वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण के अनुपात को दूरदर्शी की मैग्नीफाइंग पावर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैग्नीफाइंग पावर। हिंदी में कहा जाता है आवर्धन क्षमता। तो आवर्धन क्षमता स्मॉल एम जो है उसका फार्मूला होता है m is equal to beta by alpha. Beta क्या होता है? तो बीटा होता है angle of view form formed by the image and alpha क्या होता है? Angle of view formed by the object. तो beta by alpha is equal to magnifying power. Next, आवर्धन क्षमता बढ़ाने के लिए दो अलग-अलग लेंसों से बने एक सूक्ष्मदर्शी का यूज किया जाता है। मतलब एक माइक्रोस्कोप है जिसमें दो अलग-अलग लेंस यूज किए जाते हैं, उसको हम बोलते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किया जाएगा, कंपाउंड माइक्रोस्कोप उसको कहा जाता है। तो कंपाउंड आएगा यहाँ, कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप में दो लेंस यूज किए जाते हैं, एक ऑब्जेक्ट की तरफ होता है और एक इमेज की तरफ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में जो लेंस वस्तु की ओर होता है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको ऑब्जेक्ट की तरफ जो लेंस होता है उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, और जो आई की तरह होता है उसको आई पीस बोला जाता है। हिंदी में अगर बात करें तो एक अभिदृश्यक होता है जो वस्तु की ओर होता है, अभिदृश्यक, और एक नेत्रिका होता है आईपी, जो नेत्र लेंस की ओर होता है। आई की ओर होने वाला आईपी और ऑब्जेक्ट की ओर होने वाला ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, है ना। तो आईपी बोला जाता है और ऑब्जेक्टिव लेंस बोला जाता है। डैश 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 वह प्रकाशिक यंत्र है जिसकी सहायता से दूर की वस्तुओं को देखकर उनका अध्ययन किया जाता है। दूर की वस्तुओं को देखने के लिए टेलीस्कोप यूज होता है, तो टेलीस्कोप आएगा, दूरदर्शी आएगा। तो दूरदर्शी टेलीस्कोप का प्रयोग का प्रयोग का यूज हम किसके लिए करते हैं? जो डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट रखा होता है उसकी इमेज फॉर्म करने के लिए। जल के अंदर वायु का बुलबुला कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करता है, कॉन्केव याद रखेंगे तो कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करेगा, अवतल लेंस की तरह व्यवहार करता है, याद रखेंगे, आईएमपी क्वेश्चन ही है। तो वाटर के अंदर an air bubble inside water behave like a concave lens, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करेगा। एक शब्द में उत्तर दीजिए, पहला क्वेश्चन लेते हैं, एक शब्द में उत्तर, answer in one word और सेंटेंस। यदि किसी दर्पण पर प्रकाश किरण अभिलंबवत आपतित होती तो परावर्तन कोण कितना होगा? अभी बताया था मैंने कि अगर नॉर्मली कोई इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ जीरो पर या नॉर्मल पर इंसिडेंट हो रही है तो आई भी जीरो होगा और आर भी कितना होगा, जीरो। तो यहाँ पर जीरो आंसर आएगा, शून्य आएगा, क्योंकि अपवर्तन कोण, सॉरी आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों कितने हो जाएँगे, शून्य हो जाएँगे। किस गोली दर्पण से प्रतिबिंब आवर्धन बनता है? Which spherical mirror makes the image magnifying. तो कॉन्केव मिरर जो होता है वो क्या करता है, इमेज को मैग्नीफाई कर सकता है, तो कॉन्केव मिरर आएगा। हिंदी में हम बोले तो क्या आएगा, अवतल दर्पण। अवतल दर्पण जो है वो क्या करता है, बड़ा प्रतिबिंब और सीधा प्रतिबिंब बना सकता है, तो मैग्नीफाइंग कर सकता है। नेक्स्ट है, किस रंग के लिए प्रकाश, किस रंग के लिए प्रकाश की, किस रंग के प्रकाश के लिए लेंस की फोकस दूरी अधिकतम होगी? तो फोकल लेंथ मैक्सिमम किसके लिए होगी, विच कलर के लिए? तो कौन सा कलर है जिसके लिए फोकल लेंथ मैक्सिमम होती है? तो आप जानते हैं कि रेड कलर के लिए फोकल लेंथ मैक्सिमम होती है, जबकि वायलेट के लिए ये जो फोकल लेंथ होती है वो मिनिमम होती है। तो रेड कलर, रेड लाल रंग के लिए फोकल दूरी जो है वो अधिकतम होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोली दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है? अभी बताया था मैंने, F is equal to R by two या R is equal to two F.
नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुग्मी फोकस किन प्रतिबिंबों के लिए सत्य है? For which image the image focus is true. आपने पढ़ा होगा ये जो संयुग्मी फोकस है, इमेज फोकस जो है, ये किसके लिए ट्रू है? ये रियल इमेज के लिए ट्रू है, रियल इमेज। तो रियल इमेज वास्तविक प्रतिबिंब के लिए, तो वास्तविक प्रतिबिंब के लिए संयुग्मी फोकस का जो कंसेप्ट है वो ट्रू है, सत्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गोली दर्पण को जल में डुबोने पर किसी भी मिरर को अगर हम वाटर में इमर्ज करते हैं, स्फेरिकल मिरर हो, कोई सा मिरर हो, उसकी फोकल लेंथ जो है उस पर कोई इफेक्ट नहीं होता। फोकल लेंथ पे क्या परिवर्तन होगा? फोकल लेंथ में नो चेंज, कोई चेंज नहीं होगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। बेटा दर्पण है ये, है ना, अगर लेंस होता तो चेंज होता है। लेंस को किसी भी द्रव में डुबाने पर फोकस दूरी इंक्रीज हो जाती है। और याद रखना, अगर कांच का लेंस है, ग्लास लेंस, ग्लास लेंस है और उसको आपने वाटर में मर्ज किया है तो उसकी फोकल लेंथ फोर टाइम्स हो जाएगी। कितने टाइम्स हो जाएगी? फोर टाइम्स। और उसकी पावर जो है वो वन बाय फोर टाइम्स हो जाएगी। तो ये लेंस की बात कर रहा हूं, यहां मिरर के लिए पूछा है तो मिरर बोला है, तो मिरर की फोकल लेंथ पर कोई इफेक्ट नहीं होता है वाटर का इमर्ज करने का। उत्तल लेंस में आवर्धन का मान वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब के लिए कैसा होता है? What is the value of magnification for a real image? Real image के लिए जो हमारा मैग्नीफाइंग पावर है वो नेगेटिव होती है रियल के लिए, और पॉजिटिव होगी किसके लिए? वर्चुअल के लिए। तो वर्चुअल के लिए, वर्चुअल इमेज के लिए ये पॉजिटिव होती है, और जबकि रियल इमेज के लिए मैग्नीफाइंग पावर नेगेटिव होती है। प्रकाश के अपवर्तन की घटना में उसका कौन सा गुण अपरिवर्तित रहता है? रिफ्रैक्शन में कौन सी प्रॉपर्टी अनचेंज रहती है? तो फ्रीक्वेंसी नाम की एक प्रॉपर्टी होती है, आवृत्ति जो है वो अपरिवर्तित रहती है। ये हम तीसरी चौथी बार डिस्कस कर चुके हैं कि आवृत्ति फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज नहीं होगी। जब जब क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, ray one media to another media में ट्रेवर्स करेगी, ट्रेवल करेगी।
लेंस की फोकस दूरी उसकी क्षमता पर किस प्रकार निर्भर करती है? तो फोकस दूरी और क्षमता, पावर और फोकल लेंथ में ये रिलेशन होता है। Both are reciprocal to each other, वे एक दूसरे के क्या होते हैं? व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, फोकस दूरी और क्षमता। खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता कैसे बढ़ाई जाती है? खगोलीय दूरदर्शी हमारा जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप है उसकी मैग्नीफाई पावर की बात करें तो F O by F E होता है। तो अगर आप एम को इंक्रीज करना चाहते हैं तो focal length of object lens will be increase and focal length of I P will be decrease. अगर इसको इंक्रीज करें और इसको डिक्रीज कर दे तो एम जो है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। किसी वस्तु अवतल लेंस के फोकस पर रुकी है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? जब भी आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि अगर आप ऑब्जेक्ट को फोकस पर रखते हैं, फोकस पर, तो फोकस पर रखेंगे तो उसकी जो इमेज है वो कहाँ बनती है, हमेशा इनफाइनाइट पर बनती है, तो इनफाइनाइट पर बनेगी, तो याद रखेंगे। किस लेंस की क्षमता धनात्मक होती है? तो ऐसा कौन सा लेंस है जिसकी जो क्षमता है वो कैसी होगी, धनात्मक। तो दो लेंस होते हैं, कॉनकेव और एक कॉन्वेक्स, तो हमारा आंसर कॉन्वेक्स लेंस होगा। कॉन्वेक्स लेंस जो है उसकी जो पावर होती है वो कैसी होती है, पॉजिटिव, क्योंकि उसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है। और आप जानते हैं P is equal to one by F, अगर ये पॉजिटिव है तो P भी कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। तो कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ और पावर पॉजिटिव होती है। फिर से इसका अपोजिट कॉनकेव लेंस के लिए पूछ लिया तो कॉनकेव लेंस, कॉनकेव लेंस के लिए फोकल लेंथ नेगेटिव होगी तो उसकी पावर भी नेगेटिव होती है। प्रिज्म के अंदर अपवर्तित किरण प्रिज्म के आधार के समांतर कब होती है? हमने पढ़ा है डेविएशन, जब मिनिमम डेविएशन होता है, डेल्टा एम जो है उसकी वैल्यू मिनिमम होती है। जब जब डेविएशन कैसा होगा, मिनिमम होगा, तो मिनिमम डेविएशन के टाइम पर आपने इस टाइप का डायग्राम ड्रॉ किया होगा। ये जो है रिफ्रैक्टिव लाइट, ये इसके क्या होती है, पैरेलल होती है। मैं इसको अलग से ड्रा करके बताता हूँ आपको, कुछ इस टाइप की। ये हमारा प्रिज्म है, ये इंसिडेंट रे है, इधर रिफ्लेक्ट होगी, तो ये, ये बेस लाइन दोनों एक दूसरे के क्या हो गई, पैरेलल। तो ऐसा कब होगा, जब डेविएशन मिनिमम होगा। बेटा हिंदी वाले न्यूनतम विचलन की स्थिति, न्यूनतम विचलन की स्थिति के लिए ये कंडीशन होती है कि अपवर्तित किरण ये जो आधार है उसके क्या हो जाए, समांतर हो जाए।
प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग का विचलन अधिकतम होगा? तो विचलन किसका अधिकतम होता है और किसका कम होता है? तो विचलन जो डेविएशन जो होता है वो बैंगनी रंग जो होता है, वॉयलेट कलर जो होता है उसका मैक्सिमम होता है और लाल रंग का क्या होता है? मिनिमम होता है। तो बैंगनी रंग वॉयलेट कलर का जो लैम्डा फॉर वॉयलेट जो है वो हाई हो, ये लो होता है और लैम्डा फॉर रेड जो है वो हाई होता है। आपको पूछा है कि डेल्टा किसका हाई होगा, तो डेल्टा we का हाई होगा और डेल्टा आर का क्या होगा? कम होगा। मतलब ये जो डेविएशन है ये वॉयलेट कलर का मैक्सिमम होता है और रेड रंग का, लाल रंग का कम होता है। बैंगनी रंग का विचलन, बैंगनी का विचलन अधिकतम होगा, अधिकतम होगा और लाल रंग का जो विचलन है वो क्या होगा? न्यूनतम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेत्रिका की फोकस दूरी कम कर दी जाए तो आवर्धन, अभी मैंने बताया था m is equal to बेटा होता है F O by F E, सूक्ष्मदर्शी की बात कर रहे हैं, sorry, m is equal to minus D by F E कहीं आता है into V O by U O. तो अगर इसको हम डिक्रीज करेंगे तो मैग्नीफाइंग पावर, आवर्धन क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ये एक दूसरे के एम और एफ ई एक दूसरे के क्या है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर आप एफ ई को कम करेंगे तो एम जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, आवर्धन क्षमता जो है वो बढ़ जाएगी। तो यदि नेत्रिका की फोकस दूरी कम कर दी जाए तो सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता जो है वो बढ़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है मैच द कॉलम, सही जोड़ी बनाइए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, पहला है खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता, आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। दूसरा सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता और थर्ड है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता। Magnifying power of astronomical telescope, magnifying power of simple microscope, magnifying power of compound microscope. तो ये जो minus F O by F E है, अगर इसकी बात करें तो ये क्या है, ये मैग्नीफाइंग पावर है, लेकिन किसकी है, टेलीस्कोप की। तो हमारा पहला जो टेलीस्कोप है उसकी magnifying power m is equal to minus F O by F E होगी। हमारा जो सिंपल माइक्रोस्कोप है उसके लिए one plus D by F आता है, तो ये हो जाएगा सेकंड की मैग्नीफाइंग पावर, और कंपाउंड की ये होती है V O by U E into one plus D by F E, तो ये हो जाएगी थर्ड की मैग्नीफाइंग पावर। तो फर्स्ट खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता एम बराबर minus F O by F E, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता one plus D by F और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता minus V O by U O into one plus D by F E. जो लास्ट क्वेश्चन है वो भी एक मैच द कॉलम ही है, तो डिस्कस करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है।
चलिए, इसमें भी तीन ही मैच द कॉलम है। पहला है वॉयलेट लाइट, सेकंड है रेड लाइट और पैराबोलिक मिरर। तो पैराबोलिक मिरर जो है उनका यूज़ हम सर्च लाइट के फॉर्म में करते हैं। तो यहाँ पर सर्च लाइट जो है वो किसका होगा, थर्ड का होगा। अब हमारे पास दो ही कलर हैं, एक प्रिज्म में सर्वाधिक विचलन अभी बताया मैंने, और लाल रंग का विचलन। तो बैंगनी रंग का जो डेविएशन होता है वो हाईएस्ट होता है और रेड कलर का डेविएशन जो है वो मिनिमम होता है। ठीक है, तो बैंगनी रंग का प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलन वायलेट कलर का होगा और जो लाल रंग का लाइट है, रेड कलर का जो कलर है, जो रेड रंग का लाइट है, उसकी जो स्पीड होती है वो ग्लास में मैक्सिमम होगी। तो ग्लास में स्पीड मैक्सिमम उसी की होती है जिसके लिए म्यू कम होता है। तो कांच में अधिकतम चाल लाल रंग की, प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलन मैक्सिमम डेविएशन फॉर प्रिज्म बैंगनी रंग का, और पैराबोलिक परवलयाकार दर्पण का प्रयोग सर्च लाइट में किया जाता है। Thank you. ये आज का हमारा पोर्शन आपको जो लाइट से रिलेटेड था ये कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और आपको अगर कोई क्वेश्चन थ्योरी में से समझना है तो मैं बार-बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देखिए, हमको ये क्वेश्चन समझना है, हम उसका सॉल्यूशन जल्द लेके आएंगे। अगर हो सकता है मेरे से कमेंट पढ़ने में ना आया तो फिर भी आप फिर से कमेंट करिए, हम उसका सॉल्यूशन लेके जल्द हाजिर होंगे। Thank you.